आपका अटेंडेंस काफी क्लियर है। आप सबको यहाँ पर मॉक टेस्ट के अलावा और भी क्या क्या चीज़ें मिलती है आप सबको
सेकंड क्लास मैंने करी है, सारे एग्जाम।
गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग एंड जय श्री राम। सारी चीजें क्लियर है क्या? लाइट कम पड़ रही है क्या कहीं? जय श्री राम बच्चों, जय श्री राम। तो आज का टॉपिक क्या है बताओ? कल बताया था आप लोग को। हम्म, साउंड आ रही है, सारी चीजें क्लियर है? बताओ। बहुत से बच्चे का डाउट आ रहा है कि सर हमने क्लास नहीं किया है, पुरानी क्लास मिस हो गई है या लेट ज्वाइन किए हैं बेटा। तो उनके लिए जो है थोड़ा सा कड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, तभी आप कर पाओगे, ठीक है। क्योंकि सारे वीडियो जो हैं आपको देखने हैं, जब तक आप वीडियो देखोगे नहीं तो ये च-, ये चीज़ें जो है आपको समझ में नहीं आने वाली है, ठीक है। तो यही है कि मैं आपसे यही बोलूँगा कि आप लोग को क्या करना है, पूरे वीडियो को देखो बराबर से, और जिसने पूरे वीडियो देख लिए हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाओ कि उनका ये जो है कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो जाएगा एकदम। बताओ कि कौन से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अब तक पूरे वीडियो मेरे देखे हुए हैं? ऐसे तो नहीं कि जो है कुछ बच्चे छोड़े हुए हैं। कुछ बच्चे तो मैं रेगुलर जानता हूँ, वो दोनों सारे लोग अटेंड करते हैं, मैं उनका यहाँ पर लाइव चैट देखता हूँ तो वो बच्चे मुझे रेगुलर उनका नाम शो होता है, ठीक है। मैं उनका नाम नहीं लूँगा, लेकिन वो बच्चे हमेशा यहाँ पर रहते हैं। तो बेसिकली आज का टॉपिक हमारा क्या रहने वाला है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। ये सबसे ये भी इंपॉर्टेंट है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन। बाइनोमियल हमने कर लिया, बाइनोमियल इतना इंपॉर्टेंट था, ठीक है। और वहां से भी चांसेस है, क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट के चांसेस है, एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा, अगर यहाँ नहीं आएगा तो आपके एक और जियो स्टैटिक्स होता है वहां पर आएंगे, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ मुझे, ये जो सारी चीजें मैं बता रहा हूँ पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह, ये सारी चीजें पूरा डिक्टो क्लियर वहां पर भी है क्या? जियो स्टैटिक जो आपका सब्जेक्ट है वहां पर भी है कि कुछ कुछ टॉपिक है? क्योंकि एक्चुअल में तो ये statistics का ही पोर्शन है पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन। बताओ भाई क्या क्लियर टॉपिक है वहां पर, यही सारी चीजें? हम्म, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, ठीक है।
तो पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन सबसे पहली बात तो ये देखो कि हम कब अप्लाई करते हैं, ठीक है। साउंड कम है, साउंड तो एक सेकेंड, अब क्लियर है? बोलो, अब क्लियर है sound? Sound is clear? Hello hello, चलिए ठीक है। तो आज का टॉपिक क्या है हमारा? पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन। पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, क्यों अप्लाई करते हैं, सारी चीजें यहाँ पर हम देखेंगे। पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन एक्चुअल में बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के बाद ही आगे आता है। इसमें अंतर सिर्फ इतना है, जब हमको पता चले, जब हम वहाँ पर देखिए मैंने क्या बताया था, सबसे पहले हमने एक ट्रायल के लिए पढ़ा, फिर हमने क्या पढ़ा, बर्नौली, बर्नौली पढ़ा, फिर बर्नौली के बाद जो है बाइनोमियल है। बाइनोमियल में क्या रूल रहता था कि जब एन जो है लार्ज के फॉर्म में होते थे, ठीक है, तब यूज करते थे। अब यहाँ पर क्या होगा, एन गोज टू इन्फिनिटी की ओर जाएगा, मतलब जब एन इतना बड़ा हो कि वो इन्फिनिटी की ओर जाए। इन्फिनिटी एक्चुअल में कुछ होता नहीं है, लेकिन हमारा मतलब बोलने का मतलब है बहुत ज्यादा, जब ज्यादा लार्ज होता है ना तब हम उनको इन्फिनिटी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्रायल होंगे वो कैसे होने चाहिए, इन्फिनिटी की ओर जाने चाहिए, ठीक है। और जो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस है वो कम होना चाहिए, ठीक है, बिलो होना चाहिए, लो होना चाहिए, तब हम पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअल में क्या हो गया, कुछ लिमिटिंग केस हो गया, किसका, बाइनोमियल का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक कंडीशन डाल दी कि एन कैसा होना चाहिए, इन्फिनिटी होना चाहिए, और प्रोबेबिलिटी कैसी होनी चाहिए, लो होना चाहिए। जब ऐसा केस होगा तभी हम क्या यूज करते हैं, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन यूज करते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं कि पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन सबसे पहले क्या लिखोगे यहाँ पर, अगर हम बात करें तो पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन इज क्या है, Poisson distribution is a limiting point या लिमिटिंग केस, ठीक है, इज अ क्या लिख सकते हैं, लिमिटिंग केस ऑफ किसके, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, जो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन होता है उनका ये लिमिटिंग केस होता है, ठीक है। Under the following condition, under the following condition.
ये इन कंडीशन को फॉलो करना चाहिए भाई, ठीक है। सबसे पहला अगर हम बोले कौन सा कंडीशन होते हैं यहाँ पर, फर्स्ट कंडीशन ये कहता है कि आपका जो एन होते हैं, n means number of trials, ठीक है, number of trials, number of trials जिसको हम एन से डिनोट करते हैं वो कैसे होने चाहिए, इज इनडिफाइनेटली लार्ज, ठीक है, इज इनडिफाइनाइटली लार्ज, और n goes to infinity की ओर जाएगा, ठीक है। पहला केस ये हो गया। सेकंड केस ये है कि जो PROBABILITY ऑफ सक्सेस होता है, PROBABILITY ऑफ सक्सेस, और इसको किससे डिनोट करते हैं, पी से डिनोट करते हैं। ये क्या होना चाहिए, इन ईच ट्रायल पर, इन ईच ट्रायल, हर ट्रायल में क्या होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए, ठीक है। कैसा होना चाहिए, स्मॉल। स्मॉल मतलब वो कितना होगा, जीरो की ओर टेंस टू करेगा, ठीक है। Small means P tends to zero, मतलब PROBABILITY कैसी होनी चाहिए वहां पर देखो, PROBABILITY जो है उसका कैसा होना चाहिए, बहुत कम, बहुत कम मीन्स वन बाई टू से भी कम, है ना, ऐसा कम होना चाहिए, मतलब वो goes to in zero, zero के करीब का नंबर मिलेगा आपको, ठीक है, जीरो के आसपास का नंबर। वैसे आपको पता होगा PROBABILITY कभी भी निगेटिव नहीं होती है, लेकिन जीरो तो हो सकती है, जीरो और वन के बीच में ही होती है, तो इसकी PROBABILITY कैसी होनी चाहिए, जीरो से के करीब का नंबर, ठीक है, मतलब जीरो के आसपास का नंबर होना चाहिए। तीसरा, ये एन और पी का प्रोडक्ट करेंगे तो आंसर जो है कोई फाइनाइट नंबर आना चाहिए। मान के चलो लैम्डा लिख देता हूँ, कैसा होना चाहिए भाई, फाइनाइट आना चाहिए, ना इन्फिनिटी ना जीरो, डायरेक्ट क्या एक नंबर आना चाहिए। तो ये तीन केस फॉलो करता है तब हम बोलेंगे वहां पर पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई होगा। फर्स्ट, एन आपका लार्ज होना चाहिए। सेकंड, PROBABILITY जो है उसके सक्सेस होने की PROBABILITY क्या होनी चाहिए, स्मॉल होनी चाहिए, वेरी स्मॉल, और कितना, लगभग पी टेंस टू जीरो, ठीक है। ये पी टेंस टू जीरो का मतलब क्या होता है, कई बच्चे इसको समझ नहीं पाते, सर ये पी टेंस टू जीरो का मतलब, अरे भैया zero point zero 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 four ये, ये मान लो पी है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, अप्रोक्सीमेट जीरो ही बोलते हैं। है तो PROBABILITY कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो आ रही है, बट इसको हम क्या बोलेंगे, जीरो पॉइंट फोर मीन्स बहुत कम है, ठीक है। अगर ऐसा लिख दिया तो पी जीरो पॉइंट फोर, तो ये जीरो के करीब का नहीं माना जाएगा, थोड़ा सा आगे का मानते हैं, ठीक है। तो P tends to zero means इस टाइप की PROBABILITY अगर होती है। अब यहाँ पर एन टेंस टू इन्फिनिटी लिखने का मतलब ये एन कैसा होता है, बहुत बड़ा बड़ा नंबर, लाइक करीबन दे दे कि जैसे एन जो है काफी बड़ा, जिसको हम बोल सकते हैं कि काउंट नहीं कर सकते ऐसे नंबर्स को, ठीक है।
तो वहाँ पर हम बोलते हैं इनफाइनाइटली। जैसे अगर मैं बोलूँ एक सर पर, किसी एक इंसान के सर पर जो बाल होते हैं वो हम कैसे बोलेंगे इसको इन्फिनिटी, हालाँकि काउंट कर सकते हैं बट उसको जो है हम इन्फिनिटी की ओर मानते हैं, एक्चुअल में बहुत ज्यादा लार्ज हो जाते हैं, ठीक है। उस केस के लिए हम लोग इस चीज को बोलते हैं। और उनकी PROBABILITY जो है जीरो के करीब होनी चाहिए। हाँ, लेकिन ये चीजें ध्यान देना है, दोनों का प्रोडक्ट करोगे यानी कि एन और पी का जब प्रोडक्ट करते हैं तो एक फाइनाइट नंबर मिलना चाहिए, जो कि लैम्डा बोल दिया हूँ उसका नाम, और एक फाइनाइट नंबर होना चाहिए। अगर ये आ रहा है तब हम बोलेंगे ये कैसा होगा, सेटिस्फाई कर जाएगा किसको, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को। अब इसका PROBABILITY मास फंक्शन फिर देख लेते हैं क्या होता है, PROBABILITY मास फंक्शन, ठीक है, ठीक है। अब PROBABILITY मास फंक्शन बोलो या PROBABILITY डेंसिटी फंक्शन बोलो, अकॉर्डिंग टू एक्स जो है आपका रैंडम वेरिएबल है कौन सा है, डिस्क्रीट है या कंटिन्यूअस है, ठीक है। मैं जनरली मास फंक्शन ही लिख दे रहा हूँ। तो एक्चुअल में यहाँ पर जो है हम ट्रायल करेंगे तो वो क्या होते हैं, ट्रायल जो है यहाँ पर सारे वन टू थ्री के फॉर्म में ही होते हैं, इस वजह से मैं इसको जो है डिस्क्रीट ही रहेगा ही, ठीक है। तो फिलहाल के लिए PROBABILITY मास फंक्शन देखना है यहाँ पर पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। तो सबसे पहले x कोई क्या है, मान लो रैंडम वेरिएबल है, ठीक है। Let x be a random variable, x कोई क्या है, रैंडम वेरिएबल है। एक एक चीजें ध्यान से समझते जाओगे, ठीक है। X क्या है इसमें, x आपका एक कोई रैंडम वेरिएबल होगा और किसको फॉलो करेगा, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को, ठीक है। सब let x be a random variable follow Poisson distribution, Poisson distribution, ठीक है। तो मान लो x कोई रैंडम वेरिएबल है और किसको फॉलो करता है, Poisson distribution. Poisson distribution means n large होगा, PROBABILITY कम होगी, और एनपी करेंगे तो लैम्डा के आसपास कहीं नंबर आ जाता है। तो मतलब लैम्डा इसका क्या हो गया, पैरामीटर हो गया, ठीक है। विथ पैरामीटर क्या बोल सकते हैं, पैरामीटर जो है लैम्डा है, ठीक है, पैरामीटर लैम्डा के साथ है। Then probability mass function, then probability mass function is given by, तो इसके जो PROBABILITY मास फंक्शन होता है किस तरह से हम इसको देते हैं, PROBABILITY मास फंक्शन जो है किसको डिनोट करते हैं, पी से, ठीक है। तो probability of x equal to x के लिए, इसके लिए क्या बनता है, यहाँ पर देखिए, ये सबसे, ये आपको याद रखने की चीज है भाई, इसका ये याद रखना है आपको, ठीक है।
इसका होता है ई टू दी पावर में माइनस लैम्डा एक्स की पावर में लैम्डा की पावर में एक्स अपॉन में एक्स फैक्टोरियल। ये तब यूज करना है, यहाँ पर एक्स की value zero one two dash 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 होती है, और यहाँ पर जीरो लिखते हैं कब, अदरवाइज, इसके अलावा कुछ भी होगा तो हम जीरो लिखते हैं। तो e to the power minus lambda into lambda to the power x upon में एक्स फैक्टोरियल के फॉर्म में होता है। ये इसका किसका PROBABILITY मास फंक्शन का होता है, ठीक है, जहाँ लैम्डा इसका क्या होता है, पैरामीटर होता है, ठीक है। और इसको डिनोट करते किससे करते हैं, it is, it is denoted by, it is denoted by x follow, किसको फॉलो करेगा, Poisson distribution with lambda parameter. तो इसका नोटेशन का सिंबल क्या होता है भाई, एक्स फॉलो पी लिख देना है और लैम्डा, जहाँ लैम्डा इसकी क्या होती है, पैरामीटर होता है। अगर लैम्डा की वैल्यू हम निकालनी हो तो क्या करना पड़ेगा, पी और एन का प्रोडक्ट करना पड़ेगा। ये इसका नोटेशन है। तो जैसे बाइनोमियल के लिए था वैसे इसके लिए भी नोटेशन होता है। अब बात करते हैं कि इसका मोमेंट क्या होता है, ठीक है, यानी कि हम मोमेंट अगर बात करें कि मोमेंट ऑफ किसका पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन की, तो उसके लिए देखें क्या करेंगे सबसे चीजें, सब मोमेंट ऑफ, मोमेंट ऑफ किसका, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन। और मोमेंट में दो ही चीजें वैसे जानना पड़ता है, वैसे मोमेंट तो बहुत सारे होते हैं, mu one, mu one, mu one dash, mu two dash, like ऐसे होते हैं, बट हमको सिर्फ दो ही चीजें की रिक्वायरमेंट होती है, किसका, एक मीन और वेरिएंस का, ठीक है। तो पहला क्या निकालेंगे हम लोग, मीन, और मीन को किससे डिनोट करते हैं, एक्स बार से डिनोट करते हैं, या फिर क्या मीन की वैल्यू एक्चुअल में होती क्या है, एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स की वैल्यू निकालते हैं। और एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं, याद है आप लोग को, समेशन लगाना पड़ता है, एक्स इक्वल जीरो से लेके कहाँ तक के इन्फिनिटी, और एक्स का प्रोडक्ट करेंगे इसके साथ, इसकी PROBABILITY फंक्शन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करना पड़ता है, समेशन एक्स इक्वल जीरो से लेके कहाँ तक के इन्फिनिटी तक जाएँगे, एक्स अपने जगह रहेगा, और PROBABILITY ऑफ एक्स अभी मैंने बताया क्या होता है, देखो लिखा हूँ e to the power minus lambda, lambda to the power x upon x factorial. तो ई टू दी पावर में minus lambda, lambda to the power x upon में एक्स फैक्टोरियल, ये इसका हो गया। अब इसको सॉल्व करते चले जाओगे तो आपको वैल्यू मिलते चले जाएगी। तो क्यों ना इसको काटा जाए, एक एक्स से इसको आप फैक्टोरियल से बाहर निकालोगे तो क्या हो जाता है, फैक्टोरियल से बाहर निकालेंगे तो क्या बनेगा भाई, याद है किसी को, ये सारी छोटी छोटी चीजें आपको आनी चाहिए। X e to the power minus lambda, lambda to the power x divide by, इसको तोड़ोगे तो x dot x minus one factorial, यहाँ ब्रेक कर दिया, तो ये क्या हो गया, यहाँ से एक्स और एक्स क्या है कैंसिल हो गया, ये एक्स और ये एक्स कैंसिल हो गया, ये कांस्टेंट है ये बाहर चला जाएगा, ठीक है।
यहाँ से मैं इसको चेंज किया, e to the power minus lambda बाहर चला गया, ओनली क्या बच रहा है, summation x equal zero to infinity lambda to the power x upon में x minus one का फैक्टोरियल। अब इसमें हमको क्या पुट करते जाना है, x की वैल्यू पुट करते चले जानी है। जैसे x की वैल्यू पुट करोगे तो क्या मिलते चले जाएगा भाई, आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर x की जगह जीरो पुट करोगे तो माइनस मिल जाएगी, तो इसको बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक स्टेप को यहाँ पर हटाना पड़ेगा। तो हटाने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, क्या चल रहा है, मीन, ठीक है। सोचो जरा क्या कर सकते हैं, यहाँ पर लेमडा की पावर x minus one बन जाए तो काम बन जाएगा। तो लेमडा की पावर x minus one बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, लेमडा से गुणा लेमडा से भाग कर सकते हैं। तो यहाँ पर e to the power minus lambda है, अगर इसमें लेमडा से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ तो समेशन यहाँ पर क्या बनेगा, x बराबर वन से बन जाएगा इन्फिनिटी, और यहाँ पर यहाँ पर जो बनेगा वो लेमडा की पावर x minus one बन जाएगा, divide by x minus one का फैक्टोरियल, ठीक है। इसको वन से इसलिए लिख दे रहा हूँ क्योंकि एक्चुअल में फर्स्ट स्टेप क्या है, निकल गया समझो, क्योंकि इसमें इसमें पुट करोगे किसी का जीरो है तो ये लेमडा की पावर जीरो है, यहाँ से अपन क्या वन पुट करेंगे तो लेमडा की रिप्लेस की है ना एक्स से जगह, तो ये भी एक स्टेप आगे बढ़ जाएगा। अभी भी सॉल्व करके देखोगे तो यही आएगा, लेमडा की पावर जीरो यहाँ भी है, लेमडा की पावर जीरो यहाँ भी है, तो एक स्टेप वहां पर बढ़ाने के लिए हमने क्या किया, लेमडा से गुणा कर दिया, लेमडा से भाग कर दिया, ठीक है। बात एक ही चीज होती है, अंतर सिर्फ लिखने का होता है और कुछ नहीं है। कई लोग सोचते हैं कि ये सर कैसे लिख दिए, अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखो, अगर मैं आपसे बोलूं x zero plus x one plus x two plus x three, ये चीजें लिखी हुई है, ठीक है। आप इसको क्या बोलोगे भाई, आपके हिसाब से इसको समेशन के फॉर्म में कैसे बनाया जा सकता है, तो आप बोलोगे सर इसको ऐसा लिख सकते हैं कि अपन n बराबर जीरो से लेके इन्फिनिटी x n लिख दो। अब रख के देखो बात वही मिलने वाला है, अच्छे से तोड़ के देखो आपको यही टर्म्स मिलेंगे। n के जगह जीरो डालो, x zero पहला, फिर वन डालोगे तो एक्स वन, फिर डालोगे एक्स टू, ये मिलते चले जाएगा। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं तो सर इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, देखो दोनों सेम है, रिटर्न सेम मिलेगा आपको, आंसर में मिलने वाला यही है, लेकिन तरीके दूसरे हैं। अभी मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, समेशन, इसको ये आपने जीरो से लिखा था, एक बच्चा सोचता है सर मैं इसको वन से लिख सकता हूँ क्या, बिल्कुल लिख सकते हो बेटा, वन से लेके इन्फिनिटी, तो यहाँ रिप्लेस करना पड़ेगा, ये चेंज करनी पड़ेगी, इसको x के जगह n के जगह n minus one put करना पड़ेगा। अब आपको देखो n के जगह n minus one डाल दिया तो ये एक स्टेप इधर कम हो गया, एक स्टेप इधर बढ़ाओगे तो ये एक स्टेप आगे बढ़ जाएगा।
क्लियर हो रहा है, कहानी समझ में आ रही है? अभी भी रख के देखो, इसको तोड़ के देखो, यही टर्म मिलेंगे। क्या मिलने वाला है बताओ? एक्स के जगह एन के जगह क्या पुट करना है? वन, तो आपको पुट करोगे तो एक्स जीरो ही मिलेगा, फिर एक्स वन मिलेगा, फिर एक्स टू मिलेगा। ऐसे इनफाइनाइट तरीके होते हैं बेटा इसको लिखने के, ठीक है। अब कोई बच्चा बोले सर मैं इसको दो से लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हो बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको एन बराबर दो से लिख दो, इधर जितना बढ़ाओगे इधर वैल्यू आपको कम करनी पड़ेगी, बस बात अंतर वही है, समझ रहे हो? तो जितना इधर वैल्यू बढ़ाओगे इधर वैल्यू कम करनी पड़ेगी। तो मैंने इधर बढ़ाया, x को बढ़ाया, जीरो था इसको वन किया, तो इसकी वैल्यू को कम करना पड़ा, x के जगह x माइनस वन डालना पड़ेगा। बात आई समझ में? यस या नो, जल्दी बताओ, क्या ये चीजें क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बोलो, ये क्लियर हुआ? आवाज आ रही है? मैंने कहा x बराबर जीरो वन टू थ्री को इसको आप ऐसा रिप्रेजेंट कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? हम्म? तो इस चीज को फिर से समझा देता हूं, अच्छे से आप लोग समझो इसको, कोशिश करो समझने की। मैंने कहा x एक जीरो है, फिर x1 है, फिर x2 है, फिर x3 है, ऐसे लिखा हूं, ठीक है, डैश डैश अनंत तक जा रहे हैं। तो इसको आप कैसे लिखोगे? समेशन के फॉर्म में। समेशन के फॉर्म में बच्चा बोलेगा सर n बराबर, इसको n बराबर लिख दो, जीरो से लेके इन्फिनिटी x n लिख दो। अब आप n के जगह जीरो वैल्यू पुट करो, समेशन मतलब होता है सम करना, n के जगह जीरो पुट करोगे तो x zero, first term x zero ये मिल जाएगा। फिर समेशन मतलब प्लस होता है, n के जगह वैल्यू बढ़ाते जाओगे, वन डालोगे तो एक्स वन मिलेगा, दो डालोगे तो एक्स टू मिलेगा, तीन डालोगे तो एक्स थ्री मिलेगा, ये मिलते चले जाएगा। सिर्फ यही नहीं लिख सकते हैं, वही मैं बोल रहा हूँ, इसको आप ये भी तो लिख सकते हो, n के जगह वन से लेके इन्फिनिटी एक नंबर बढ़ा दिए तो इसको एक नंबर पीछे कर दो, एक्स एन माइनस वन कर दो। अभी भी रख के देखो आपको रिटर्न में यही मिलने वाला है, कोई चेंजेस नहीं है, रूप बदल गया, आंसर सेम है। बात समझ रहे हो? इसका आपको लग रहा है यार ये अलग है ये अलग है, नहीं, दोनों आंसर रिटर्न सेम दे रहा है, बस तरीके ऐसे हैं शो करने का कि आप इसको किस तरह से शो करना चाहते हो। एक बच्चा ये भी लिख देगा, कोई इशू नहीं है, एन के जगह क्या लिख देगा, ये दो से लेके इन्फिनिटी लिख देगा, तो दो से लेके इन्फिनिटी लिख देगा तो ये सामने वाले को चेंज करना पड़ेगा, एक्स एन माइनस टू रखना पड़ेगा। जितना स्टेप इसमें आप आगे बढ़ाओगे उतना स्टेप इसमें पीछे रखना पड़ेगा, तभी ये जो है बैलेंस बना के देगा। तो देखो ये भी वही है, ये भी वही है। इसको अगर मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, एन बराबर कहाँ से लेके पांच से लेके इन्फिनिटी, तो एक्स एन फाइव कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। पांच पुट करके देखो, पांच पुट करोगे पांच माइनस पांच जीरो, एक्स जीरो मिलेगा। अगला छह पुट करोगे तो छह में से पांच गया एक, अगला सात पुट करोगे सात में से पांच गया दो। बात आई सबको समझ में, क्लियर हो गया? तो तरीके कैसे हो गए हैं, मैंने इसको आंसर तो यही आ रहा है, हर बार आंसर यही आएगा, लेकिन तरीका अलग अलग है।
तो यहाँ पर तरीका क्या था, x बराबर जीरो से लेकर इन्फिनिटी है तो कोई दिक्कत नहीं, मेरे को यहाँ वन से चाहिए क्योंकि ये दोनों सेम होना चाहिए, यहाँ x माइनस वन यहाँ भी x माइनस वन होता तो मेरे लिए अच्छा होता। तो मैं इसको बैलेंस करने के लिए क्या किया, इसमें पहली बात तो लेमडा से गुणा किया, लेमडा से यहाँ पर लेमडा की पावर माइनस वन कर दिया, तो एक स्टेप आगे कर दिया। देखो एक्चुअल में ये ऐसा हो रहा है, ये वन से स्टार्ट किया हूँ तो ये जो लेमडा की पावर जो है x माइनस थी, x थी, उसको एक स्टेप पीछे किया। लाइक इसमें दो से स्टार्ट करोगे तो एन माइनस दो करना पड़ेगा, वन से स्टार्ट करना पड़ेगा तो x, x माइनस वन करना पड़ेगा। वो चीजें आपको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? चलिए ठीक है, तो ये होता है उसको लिखने का तरीका। दूसरा कि आप सोच रहे होगे कि इसको भी तो चेंज करना चाहिए, इसको इसलिए नहीं चेंज किया क्योंकि हम जीरो पुट करेंगे तो यहाँ कितना मिल रहा है, माइनस वन फैक्टर, और निगेटिव में फैक्टोरियल नहीं होता है, तो ये एक्चुअल में जीरो ही है, उसकी वैल्यू जीरो के बराबर ही है। तो फिर हमको अगला पुट करना है one, one minus one zero, zero factorial होता है वन, इसीलिए मैं निगेटिव नीचे वाले को चेंज नहीं किया क्योंकि माइनस में फैक्टोरियल की वैल्यू नहीं होती है, ठीक है, इसलिए नीचे वाले को चेंज नहीं किया। अगर नीचे वाले में कुछ बदलाव होता जीरो के बाद का तो फिर मैं नीचे भी एक्स की जगह एक्स माइनस वन डालता तो वो एक्स माइनस टू बन जाता, ठीक है। उसको क्या लिख सकते हैं, एक्स माइनस टू फिर लिख सकते हैं, लेकिन फिलहाल चलेगा, कोई इशू नहीं क्योंकि माइनस में फैक्टोरियल होते नहीं। चलो आ जाओ, अब यहाँ से क्या बन गया भाई, e to the power minus lambda into lambda हो गया। अब यहाँ पर अगर हम देखें तोड़े, वन के जगह एक्स की जगह वन डाल लें तो बताओ आपको क्या मिलना मिलेगा। एक्स की जगह वन डालोगे तो किसी की घात में one minus one zero, zero किसी पावर जीरो मीन्स वन होता है, जीरो फैक्टोरियल भी वन ही होता है, तो वन ही मिलने वाला है। फिर आपको दो पुट करना है, दो पुट करोगे तो लेमडा की पावर एक्स की जगह टू माइनस वन वन हो गया, यानी कि लेमडा आ जाएगा डिवाइड में टू माइनस वन, सॉरी हाँ two minus one one factorial हो जाएगा। अगला जो मिलने वाला है वो लेमडा स्क्वायर बनेगा, नीचे में दो फैक्टोरियल बनेगा। अगला जो मिलेगा वो लेमडा की पावर थ्री मिलेगा, नीचे में थ्री फैक्टोरियल मिलेगा, एंड सो ऑन मिलते चले जाएँगे अनंत तक के। क्या ये चीजें सबको समझ में आई? समझ में आते जाती है? आप लोग भी मेरे को बताया करो कि भाई हाँ अब समझ में आ रहा है धीरे धीरे। नहीं समझ में आता है आप तुरंत रोक दिया करो मेरे को, मैं बिल्कुल समझाने के लिए बैठा हूँ, ठीक है। E to the power minus lambda into lambda ऐसे ही रहेगा। इस चीज का ये एक्चुअल में है क्या, ये देखो ये क्या दिख रहा है, one plus x plus x square by two factorial x cube by three factorial, ये तो e to the power x का फॉर्मूला है। एक्स के जगह लेमडा बस दिया और कुछ नहीं। कहानी सबको समझ में आई कि नहीं है? एक्चुअल में e to the power x का फॉर्मूला है और ई की पावर एक्स का मतलब यही होता है। अब ये लेमडा और ये लेमडा तो कट गया, क्यों? ई की पावर माइनस लेमडा है, बेस सेम है, पावर जुड़ जाती है, वो जीरो हो गई। ओवरऑल क्या बच रहा है बेटा, सिर्फ और सिर्फ लेमडा बच रहा है। इसका मतलब मीन कितना होता है, मीन आपका कौन हो गया, सिर्फ और सिर्फ लेमडा हो गया। तो कभी भी अगर पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो अगर हम पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है तो जो लेमडा पैरामीटर होता है वही एक्चुअल में मीन होता है। बात आई समझ में? सबको क्लियर हो गया कि मीन की वैल्यू कैसे निकलती है? बोलो।
चलिए अब मैं अगर आपसे बोलूं कि क्या आप लोग वेरिएंस निकाल पाओगे? हैं? डर गए? डरना नहीं है, वेरिएंस पूछ रहा हूं मैं आपसे, इतने बार बताया हूं वेरिएंस, आप लोगों को वेरिएंस कैलकुलेट करना है और मेरे को बताना है कि क्या इसका वेरिएंस आप लोग बता पाओगे कि भाई इसका वेरिएंस कितना आएगा। तो अगर आप लोग बता सकते हो तो इसका वेरिएंस निकाल के मेरे को बताओ कि सर वेरिएंस इतना आएगा, मेरे को वेरिएंस चाहिए। मीन तो मैंने बता दिया फॉर्मूला लगा के, मीन हाँ बोलोगे तो वेरिएंस का फॉर्मूला बस बता दे रहा हूँ, बाकी आपको हल करना आपका काम है, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है expectation of x square minus expectation of x का होल स्क्वायर। तो ये तो मैंने निकाल दिया, इसको ही तो मीन बोलते हैं, इसकी वैल्यू कितनी है अभी निकाल दिया लैम्डा। अब आपको इसका निकालना है और इसको निकालने के लिए प्रोसेस सेम है, प्रोसेस सेम है, बस यहाँ x के जगह एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई करनी है, x के जगह एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। बताओ मैं मीन के बाद वेरिएंस, तो अभी हमको सिर्फ पहले ये कैलकुलेट करनी है, फिर यहाँ पर लाके रख देना है, ठीक है। तो अपन क्या कर सकते हैं, इसको चाहें तो इक्वेशन वन दे दें, क्योंकि यहीं पर चलाओगे तो अलग से वो लग जाएगा, समय लग जाएंगे, ठीक है। अलग से निकाल लो एक्सपेक्टेशन ऑफ किसकी वैल्यू एक्स स्क्वायर, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है समेशन बनाना है, ठीक है। समेशन बनाने के बाद x के जगह जीरो से लेके इन्फिनिटी तक जाएंगे, यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ इसकी प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन को वैल्यू लिखी जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, समेशन बनाना है, x के जगह जीरो से लेके इन्फिनिटी लिखना है, एक्स स्क्वायर अपने जगह रहेगा, और प्रोबेबिलिटी फंक्शन कितनी है अभी मैंने बताया, एकदम याद होना चाहिए, e to the power minus lambda, lambda to the power x divide by x factorial होता है, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, इसमें अपना दिमाग लगाओ, समेशन x इक्वल जीरो से लेके इन्फिनिटी, अगर मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, इसको x होता तो कट जाता, तो कट नहीं रहा, एक काम करो इसको दो हिस्से में तोड़ दो, एक्स स्क्वायर है इसमें एक एक्स जोड़ दो और एक एक्स घटा दो, ठीक है, कोई इशू नहीं है, कर सकते ये चीजें, ठीक है। अब क्या कर रहा हूं मैं, यहाँ से समेशन एक्स इक्वल जीरो से लेके इन्फिनिटी है, अब इसको मैं अलग अलग करूंगा, कितना आ रहा है, आ, क्या बोल रहे हो, A square minus A, A means lambda बोल रहे, बोलना चाह रहे क्या, लैम्डा स्क्वायर माइनस लैम्डा, क्या बोल रहे हो, ए कहाँ से आ सकता है, लैम्डा स्क्वायर माइनस, ठीक है। तो मैं इसको आगे पीछे करके इसको एक काम करता हूँ, यहाँ से इसको माइनस कर देता हूँ और इसको प्लस कर देता हूँ, है वही चीज। यहाँ से कॉमन निकालना बनेगा तो इसका पूरा प्रोडक्ट एक बार इसके साथ लेके जाओगे तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स के साथ एक बार लेके चले जाओ, e to the power minus lambda, lambda to the power x divide by x factorial, और अलग से प्लस बनाओ और इसके साथ लेके चले जाओ, दो हिस्सों में तोड़ दो इसको, x into e to the power minus lambda into lambda to the power x divide by x factorial, ठीक है। अब इसको हल करने की जरूरत नहीं है, इसको हल करने की जरूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि पीछे हमने हल किया है, देख लो अच्छे से, ये, ये वाला चीज है, ये चीज को हल करके तो आंसर लाए थे हमने, कितना लाया, लैम्डा लेकर आए, तो इसकी वैल्यू लैम्डा मिल जाएगी, बस इसको हल करना है अलग से। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं भाई, ध्यान से देखो, x बराबर जीरो से लेके इन्फिनिटी तक है, इसमें x कॉमन लोगे, x कॉमन लोगे तो x dot x minus one मिलेगा, ठीक है। E to the power minus lambda है, lambda to the power x है, डिवाइड में x फैक्टोरियल को तोड़ो, x फैक्टोरियल को तोड़ोगे तो x आएगा, फिर अगला x माइनस वन आएगा, फिर अगला x माइनस टू फैक्टोरियल, यहाँ रोको दो इसको, और, और इस प्लस को मैं सीधा सीधा लैम्डा लिख दे रहा हूँ, reason from equation previous, previous equation से हमने इसकी वैल्यू को कैलकुलेट किया था, आंसर लैम्डा आएगा इसका, ठीक है।
इसको तोड़ोगे तो ये देखो पूरा कैंसल आउट हो जा रहा है। कौन कौन से कैंसल हो रहे हैं भाई, यहाँ पर देखोगे ये x minus one, x minus one पूरा कैंसल हो जा रहा है। तो कौन बचा रहा है, सिर्फ और सिर्फ समेशन x इक्वल जीरो से लेके infinity e to the power minus lambda को बाहर करोगे, ठीक है, और लैम्डा की पावर x है divide by x minus two factorial है प्लस लैम्डा है, ठीक है। मैं बता, मैं क्या बोलूँ, रहेगा तो जाएंगे नहीं, एक तो क्यों नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे तो सब, नहीं तो कोई नहीं जाएगा, एक को थोड़ी छोड़ के जाएंगे, कोई जरूरत नहीं है। बोलो भाई, यहाँ तक आया समझ में कि नहीं आया? उसके बाद यहाँ से फिर से इसको देखो पावर बेस को सेम बनाना, एक्स माइनस टू बनाना, तो यहाँ भी क्या करना पड़ेगा हमको, दो स्टेप आगे जाना पड़ेगा। और अभी सिखाया था जब हम दो स्टेप आगे जाएंगे तो ये lambda x summation x equal to लिखना पड़ेगा, टू से इन्फिनिटी, तो ये लैम्डा की पावर क्या लिखना पड़ेगा, लैम्डा की पावर एक्स माइनस टू लिखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर बैलेंस करने के लिए यहाँ पर भी किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, लैम्डा का स्क्वायर से, ठीक है। और यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये एक्स माइनस टू का फैक्टोरियल प्लस लैम्डा चल रहा है। अब यहाँ से देखोगे ये फिर से वापस अभी सॉल्व करूंगा तो ये भी लैम्डा की पावर जीरो, लैम्डा की पावर वन, वो ई की पावर लैम्डा ही बनने वाला है। तो ई की power minus lambda, lambda square into यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आने वाला है आपका लैम्डा के e to the power lambda ही मिलेगा। इसको सॉल्व करेंगे तो ये तो उसी का ही फॉर्मूला होता है। और माइनस कितना है यहाँ से प्लस का लैम्डा है, ये कैंसिल आउट हो गए, सिर्फ और सिर्फ लैम्डा स्क्वायर प्लस लैम्डा मिलेगा। अच्छा, आप यही बता रहे थे एक्सपेक्टेशन ऑफ वैल्यू ए की, तो वहां पर लैम्डा स्क्वायर प्लस का लैम्डा आएगा। अब ये तो सिर्फ एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर की वैल्यू मिल गई, हमको एक्स स्क्वायर के लिए नहीं चाहिए, वेरिएंस चाहिए। वेरिएंस मिला के रखोगे तो ये आपका क्या बनने वाला है, तो वेरिएंस ऑफ एक्स जब हम कैलकुलेट करेंगे तो फॉर्मूला था लैम्डा स्क्वायर प्लस लैम्डा आएगा और माइनस लैम्डा का स्क्वायर बनेगा। माइनस लैम्डा का स्क्वायर क्यों हुआ, इसकी वैल्यू लैम्डा आई थी, लैम्डा का स्क्वायर होगा तो लैम्डा स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से फिर ये कैंसिल हो गया, ओवरऑल क्या मिल गया, लैम्डा मिल गया। तो क्या सीखे यहाँ से हम ये समझ गए कि चाहे मीन हो जाए, मीन हो गया या फिर हम वेरिएंस बोलते हैं, दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। और किसके इक्वल होता है, लैम्डा के। कब, व्हेन, जब आपका एक्स कैसा हो, एक्स जो है फॉलो कर दे पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को। जब भी एक्स अगर आपका पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो मीन हो गया, वेरिएंस हो गया, आपस में इक्वल होते हैं। कहानी समझ में आई, यस या नो जल्दी बताओ भाई।
क्या सबको क्लियर हो गया? चलिए वेरी गुड। अगर समझ में आ गया तो एक क्वेश्चन को फिर हल करते हैं, और इस क्वेश्चन का आंसर मैं सबसे सुनना चाहूंगा, ठीक है। सारे सभी लोगों को बताना है इसका आंसर। एक रैंडम वेरिएबल एक्स है और रैंडम वेरिएबल, मैं आप लोगों को इसीलिए एक एक चीज छोटी छोटी चीज, भले टाइम लगे वीडियो में कोई दिक्कत नहीं है, एक वीडियो और बढ़ जाए, दो वीडियो और बढ़ जाए, कोई इशू नहीं है, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। इन कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए मैं ये अभी बहुत टाइम है हमारे एग्जाम के लिए, अभी बहुत टाइम है, तो उस ड्यूरेशन में चाहे तो अपन क्या कर सकते हैं, एक सेकेंड, हाँ तो मैं ये बोल रहा था थोड़ा सा और लंबा चले जाए कोई इशू नहीं, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। क्या सभी लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं? धीरे धीरे ये बताओ कि अभी भी कहीं प्रॉब्लम आ रही है किसी को, बताओ भाई। हैज अ पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, मैंने ये सब्जेक्ट को अभी क्यों लिया, मैंने एक आपका सबसे बेसिक चीजें लीनियर अलजेब्रा जो कि इजी था उसको मैंने कवर करा दिया, अगला PROBABILITY को कवर करा दिया, statistics को भी अब कवर कर, ये दोनों सब्जेक्ट ऐसे थे जो थोड़े से लेंदी लगते हैं, ठीक है, तो इसीलिए, इसीलिए मैंने क्या किया कि ये सब्जेक्ट को पकड़ा। इसके बाद सारे आपके इजी हैं, अब बचा ही क्या है, कैलकुलस इतना इजी है कि आराम से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका बचता है कौन सा, न्यूमेरिकल एनालिसिस, वो भी इजी है। तो आगे जो प्रोसेस है वो सारा अब आपका इजी है। जो मेन कॉन्सेप्ट था PROBABILITY और statistics, जो कि थोड़ा सा बच्चों को हार्ड लगता है, इस वजह से मैंने इसको अभी पकड़ा है और इसको ताकि आराम से लंबा हो जाए चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हो जाना चाहिए।
चलिए ठीक है, तो एक क्वेश्चन है, ये x जो है क्या है, रैंडम वेरिएबल है, किसको फॉलो करता है, x has a Poisson distribution, ठीक है, x has a कैसा है, पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन, और सच दैट इस प्रकार से है कि, कि probability of x equal to की जो आएगी PROBABILITY, 2 के लिए जो PROBABILITY है वो कहीं ना कहीं 3 टाइम्स है PROBABILITY ऑफ किसके, x इक्वल 4 के, ठीक है। ये चीजें एक कंडीशन देती है। तो आपको बोल रहा है फाइंड करना है, फाइंड देन फाइंड मीन, आपको मीन फाइंड करना है। चलिए एक बार ट्राई कीजिए, मेहनत कीजिए, बिल्कुल बनेगा। आपको आसान करने के लिए मैं ऑप्शन दे दे रहा हूँ, 1 माइनस टू माइनस वन, फोर्थ ऑप्शन 2। चलिए हम्म, ट्राई कीजिए एक बार। किसी का आया आंसर अभी तक? कंडीशन दी हुई है, सारी चीजें मालूम है आपको, PROBABILITY मालूम है, PROBABILITY मास फंक्शन मालूम होता है, सभी पर अप्लाई करो, आपको मीन मिल जाएगा। You will try then you will find answer. Okay, एक ने आंसर दिया, चलिए ठीक है, और, और, और बाकी लोग भी ट्राई कीजिए।
चलिए वेरी गुड। तो आप लोगों ने बनाया, ट्राई किया, आंसर जो है बता रहे हो आप लोग टू, ठीक है। चलिए अब हम हम एक बार ट्राई करते हैं ये क्या गिवन है। तो गिवन एक्स यहीं से आपको समझ में आ रहा है, अरे यार सॉल्यूशन देखिए, ठीक है, आराम से समझिए। एक्स के बारे में बोल दिया पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है, ऐसा लगा लो एक्स फॉलोड बाई किसको, PROBABILITY क्या, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, और यहाँ क्या होता है, लैम्डा होता है। यही बस आपको लैम्डा की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। और लैम्डा कौन होता है बेटा, मीन होता है, लैम्डा ही मीन होता है, ठीक है। बस लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, लैम्डा is called mean, क्योंकि यहाँ से फॉर्मूला होता है मीन हो या वेरिएंस हो, आपको लैम्डा ही कैलकुलेट करनी पड़ती है। तो ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, PROBABILITY आपको मालूम होती है x equal to x के लिए क्या होता है इसका फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला होता है e to the power minus का lambda, lambda to the power x divide by x factorial, ये होता है, ठीक है। जहां पर x मेंशन होता है किसके लिए, ये तो आपको जीरो वन टू कोई भी नंबर हो सबके लिए यही अप्लाई करनी है। तो कंडीशन क्या गिवन है कि कंडीशन ये गिवन है कि जो PROBABILITY होती है किसकी, x इक्वल टू के लिए है, वो तीन गुना है probability of x equal four के लिए। कोई इशू नहीं है, इसमें लगा के रख दो फॉर्मूला x इक्वल टू के लिए, ये तो जनरल फॉर्मूला है, x इक्वल टू के लिए बताओ कितना बनेगा। तो simple e to the power में माइनस का लैम्डा इंटू लैम्डा की power two divide by two factorial हो गया, इक्वल में तीन गुना होगा किसका, फोर के लिए e to the power minus lambda into lambda की power four divide by four factorial, एकदम सिंपल। नेक्स्ट स्टेप यहां से देखोगे e की पावर माइनस लैम्डा, यहां से e की पावर माइनस लैम्डा कैंसिल हो जाना है। यहां से क्या बच रहा है, लैम्डा की घात में दो डिवाइड बाई दो ही होता है दो फैक्टोरियल, यहाँ पर थ्री अपने जगह है, फोर फैक्टोरियल चौबीस होता है, इंटू लैम्डा की पावर फोर है, एक एक दो दो कटेगा तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कितना बचेगा, ये ये भी कटेगा तो इधर से वन बचेगा, यहाँ से ओवरऑल वन बन जाएगा, क्योंकि लैम्डा स्क्वायर से लैम्डा स्क्वायर कटेगा, यहाँ लैम्डा स्क्वायर आएगा, दो से काटोगे तो बारह बचेगा, तो यहाँ वन आ जाएगा, one equal to three upon twelve बन जाएगा, क्योंकि टू से कटेगा तो ये बचेगा, तो साथ में यहाँ लैम्डा की पावर दो बच जाएगी, क्योंकि चार में से दो कट गया, दो बच गया। अब तीन से काटोगे तो तीन चौक बारह होता है, तो ये कहीं ना कहीं one equal to one by four into lambda square आएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो lambda square equal to four आएगा और यहाँ से लेमडा की वैल्यू आ जानी है प्लस माइनस टू आती है। लेकिन इस जो कंडीशन में बताया था आपको, ये जो पैरामीटर होता है, इस पैरामीटर में लेमडा की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। मेंशन नहीं है तो पता कर लो, ठीक है। लेमडा की वैल्यू क्या होती है, जीरो से बड़ी होती है। जीरो से बड़ी इसलिए क्योंकि अगर लेमडा की वैल्यू पुट करेंगे तो मीन मिलेगा, मीन जो है कहीं ना कहीं PROBABILITY फर्स्ट को वैल्यू जीरो की डिपेंड करता है, तो वहां पर वो क्या है, PROBABILITY निगेटिव बन जाएगी। तो इस वजह से PROBABILITY निगेटिव ना हो तो लेमडा का मान जीरो से बड़ा ही रखना है, तो कहीं ना कहीं लेमडा की वैल्यू कितनी लेंगे हम, दो लेंगे। क्या आया सबको समझ में? बताओ, जिनसे नहीं बना था उनसे भी हो गया, आ गया, क्लियर हो गया, कहीं दिक्कत? और लेमडा इक्वल टू आना मतलब यही कौन है, मीन है, तो मीन को ही हम बोलते हैं लेमडा। तो मीन, मीन हो या वेरिएंस हो, दोनों की वैल्यू लेमडा इक्वल टू ही आएगी। चलिए यहाँ तक की चीजें आ गई। अब बात करते हैं इसके मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन का। एक क्वेश्चन मैंने बता दिया मीन वेरिएंस से लेके PROBABILITY पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं इसके किसके लिए, मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन। सबके लिए हमने कराया है तो इसके लिए भी कराएंगे भाई, मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन। तो मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं, मैंने आपको सिखाया है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन को अगर x फॉलो करता है, मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन किसका निकालना है आपको, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। इसका फॉर्मूला क्या होता है, expectation of e to the power में टी एक्स, यही तो लिखाया था। और एक्सपेक्टेशन के साथ किसी भी वेरिएबल का निकालना हो तो क्या किया जाता है, x होता है तो x से मल्टीप्लाई किया जाता है, e to the power t x है तो e to the power t x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और इनटू में किसके साथ, PROBABILITY ऑफ x के लिए, है ना। और यहाँ पर x इक्वल जीरो से लेके इन्फिनिटी होती है, इसको सिंप्लीफाई करोगे और आपको आंसर मिल जाएगा। अब सिंप्लीफाई कैसे करोगे भाई, यहाँ पर पी एक्स की वैल्यू पुट करो, समेशन x इक्वल जीरो से लेके infinity e to the power t x को अपने जगह रहने दो। इसका फॉर्मूला एकदम याद होना चाहिए, अब तक इतने बार बनाए तो आपको याद होना चाहिए। क्या बताया था, ई टू दी पावर में minus lambda, lambda to the power x divide by x factorial. अब बेस सेम है, पावर ऐड कर दो, या फिर हमको जो चीजें नहीं चाहिए उनको अननेसेसरी चीजें हैं उनको बाहर कर दो। हमको एक्स वाला पार्ट छोड़ना है, ये एक्स वाले हैं, ये एक्स वाले हैं, ये एक्स वाले, तो ये कोई काम का नहीं है। ए की पावर माइनस लेमडा को आप बाहर कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या बचने वाला है यहाँ पर, सिर्फ और सिर्फ समेशन x इक्वल जीरो से लेके infinity e to the power t x into lambda की power x divide by x factorial.
अब यहाँ पर आपको वैल्यू पुट करते चले जानी है। किसकी वैल्यू पुट करनी है, एक्स की जगह zero one two three lakh put करते चले जाना है, आपको फाइनल में आंसर मिल जाएगा। क्या किया जाए, इसको पुट करें एक्स की जगह जीरो वन टू थ्री। जब आप एक्स की जगह zero one two three put करते हो तो देखो क्या मिलने वाला है, मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन, ठीक है। और ये आता है यहाँ पर ई टू दी पावर में माइनस लेमडा बाहर है, इसमें आप एक्स की जगह जीरो पुट करोगे तो पहला तो वन ही आने वाला है। क्यों? क्योंकि सब में जीरो पुट करना है तो zero e to the power zero हो गया, एक्स की पावर जीरो, एनी नंबर का power zero, zero factorial, this is always one, ठीक है। सारी चीजें क्या होती है, वन होती है। तो फर्स्ट टर्म तो वन आने वाला है, सेकंड टर्म आएगा ई की पावर टी, एक्स की जगह वन डाला तो ई की पावर टी और इनटू में लेमडा की power one means lambda divide by one factorial आ जाएगा। सेकंड पुट करोगे तो ई की पावर टू टी बनेगा, लेमडा का स्क्वायर बनेगा, डिवाइड बाई टू फैक्टोरियल आएगा। तीन पुट करोगे तो ई की पावर थ्री टी, लेमडा की power three divide by three factorial and so on आते रहेंगे, ये चलते रहेगा। ओवरऑल अगर हम देखें इसमें क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप अच्छे से देखो e to the power minus lambda को भूल जाओ, ये कहीं ना कहीं इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो एक चीज और बता देता हूँ, ई की पावर थ्री लेमडा को आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ई की power three lambda dot E की power lambda dot three lambda लिखा है ना, ई की पावर थ्री लेमडा को ऐसे नहीं लिख सकते। कई बच्चों को डाउट ना हो, ये सारी चीजें समझनी चाहिए। बेस से में पावर जुड़ जाता है, आपको पता है, बेस से में पावर जुड़ जाएगा तो थ्री लेमडा को अपन ऐसे लिख सकते हैं। दूसरी चीज है ये एक्स सोचो, x dot x dot x dot, ये कहीं ना कहीं e to the power lambda की पावर तीन ऐसे भी लिख दोगे तो क्या बुरा है भाई, आपको पता होगा x dot x dot x को हम कहीं ना कहीं एक्स क्यूब भी लिखते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये अगर एक्स है तो एक्स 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 ई की एक्स की पावर तीन बन जाएगा। इट मीन्स ई की पावर थ्री लेमडा को हम क्या रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ई की पावर लेमडा लिख के होल क्यूब लिख सकता हूँ। अगर कोई बोले सर ई की पावर फोर लेमडा को क्या लिख सकते हैं, तो ई की पावर लेमडा की पावर फोर लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, सारी चीजें सेम है। इतनी सी चीजें अगर आपको समझ में आ गई तो यहाँ से आपको समझने में कोई इशू नहीं आएगा इस सवाल को। यहाँ पर देखो हम क्या कर सकते हैं, इस चीज को मैं लिख सकता हूँ e to the power lambda into e की पावर टी इंटू लेमडा, ये अपने जगह है, डिवाइड बाई वन फैक्टोरियल है, ये ऐसा ब्रैकेट बना दिया। यहाँ पर देखोगे ये दोनों साइड में स्क्वायर स्क्वायर, इसको मैं होल ई की पावर लेमडा का होल स्क्वायर बोल सकता हूँ। तो कहीं ना कहीं ये टी है यहाँ पर, वो क्या है वहां पर टी है, e की पावर टू टी है, ठीक है। तो ये देखोगे ना तो e की पावर t इंटू लैम्डा लिख के होल स्क्वायर लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों, e की पावर लैम्डा की पावर t की पावर करोगे तो टू टी बन जाएगा, लैम्डा का स्क्वायर बन जाएगा। डिवाइड में क्या लिखा हुआ है, टू फैक्टोरियल है। थ्री को भी क्या लिख सकते हैं इसी प्रकार, e की पावर t इंटू लैम्डा और होल क्यू लिख सकते हैं डिवाइड बाई थ्री फैक्टोरियल और प्लस एंड सो ऑन ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये बाहर चला गया, बाहर नहीं जाना चाहिए हमारे, इसको ऐसा लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। इतना करने के बाद अब ये आपके माइंड में सेट होना चाहिए फॉर्मूला कौन सा, अरे भैया e to the power x का फॉर्मूला होता है one plus x plus x square by two factorial one factorial plus x का cube by three factorial plus and so on. इस चीज को हम ऐसा लिखते हैं, बस x के जगह रिप्लेस कर दो e की पावर t इंटू लैम्डा से, तो क्या बनने वाला है ये, ये बनेगा e to the power minus lambda अपने जगह है, ये बन चुका, ये ओवरऑल बन गया e to the power x, x के जगह ये ब्रैकेट चल रहा है e to the power t into lambda. आया समझ में? अब ये देखो क्या हो गया, बेस से में तो पावर ऐड हो जानी है, ऐड हो जाएगी तो ये कितना बनेगा, एक ई लिखेंगे और ये पावर ऐड हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, minus lambda plus lambda into e to the power t, ऐसा बनेगा। और यहां से लैम्डा कॉमन है तो कहीं ना कहीं ये किसके बराबर आ रहा है, ई टू दी पावर में लैम्डा कॉमन करेंगे तो ये जो है ई की पावर टी माइनस वन ऐसा के फॉर्म बना सकते हैं। तो अपन जो है लैम्डा को बाहर करेंगे और पहले पॉजिटिव वाला लिख रहा हूं, ई की power t minus one minus one ऐसा लिख दिया। This is a moment generating function, moment generating function. Clear हुआ? किसी को दिक्कत यहां तक समझने में? सबको आ गया समझ में? जल्दी बताओ, सबको क्लियर है तो कमेंट करो, कहीं किसी को प्रॉब्लम तो नहीं। चलिए लास्ट स्टेप बता देता हूं। देखिए ये किसका फॉर्मूला था है, e के पावर x का फॉर्मूला समझना है, e to the power something जो भी होगा तो ये x के जगह चलते रहता है, वन प्लस एक्स प्लस देखो यहाँ रखना है e to the power x, अगर यहाँ y होता तो क्या लिखते हैं, one plus y by one factorial, y square by two factorial, y cube by three factorial, like चलते रहता है। तो यहाँ पर जो भी वैल्यू होती है वही चीज यहाँ चलता है। यहाँ पर आपको इस ब्रैकेट में क्यों लिखा हुआ, अच्छे से देखो, कंपेयर करो, देखो वन है वन है, प्लस ये पूरा x का रोल निभा रहा था, x by one factorial, x का square by two factorial, x का क्यूब बाई थ्री फैक्टोरियल। तो ये कहीं ना कहीं किसको डिनोट कर रहा है बताओ, ये कहीं ना कहीं आपको ये जो है moment generating function, moment generating function calculate कर रहे हो आप लोग। तो ये जो है e to the power minus lambda अपने जगह रहेगा, ये पूरा फॉर्मूला बन गया e to the power x का। ये e लिखा और x के जगह ये ब्रैकेट चल रहा है, ब्रैकेट क्या लिखा हुआ है, e की पावर t इंटू लैम्डा, ऐसा ये e to the power x, क्योंकि यही ब्रैकेट में दिख रहा है, दिख रहा है, तो x के जगह वही चीज लिखी हुई है। यहाँ के बाद क्या हो गया, अब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, तो पावर ऐड होगी तो क्या मिलेगा भाई, माइनस लैम्डा और प्लस ये वाला चीज है e to the power t into lambda. आपको पता होगा जब भी बेस सेम दिखता है तो पावर ऐड हो जाती है। अब यहाँ से क्या लग रहा है आपको, नहीं दिख रहा है, यहाँ से अगर मैं लैम्डा को कॉमन कर दूं, लैम्डा कॉमन करोगे तो माइनस वन प्लस ई की पावर टी बचेगा, तो पहले पॉजिटिव वाले को लिख लो e to the power t और प्लस माइनस का वन, ये बचेगा। यही आपका क्या है, मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन है। क्लियर हुआ? अब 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 किसी को दिक्कत, समझ में आई बात? बताओ पांडे जी, समझ में आया आपको ये स्टेप? हम्म चलिए ठीक है, अब आते हैं एक फिर एक क्वेश्चन पर, इसी के बेस पर एक क्वेश्चन देता हूं मैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर, अब तक कहीं क्वेश्चन दे चुके हैं क्या? चले कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर भी क्वेश्चन ही लिख देते हैं, ठीक है, पर नहीं लिख देता हूँ। If x and y are independent, independent random variable, x और y कैसे हैं आपस में इंडिपेंडेंट रैंडम वेरिएबल है, ठीक है, विथ जिसके क्या क्या गिवन है, with moment generating function, moment generating function दोनों का दिया हुआ है। मान लो पहला x का जो मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन है वो एम एक्स, एक्स का जो मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन है वो e to the power two into e to the power t minus one given है, एंड जो y वाले का मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन है वो आपके पास है, y वाले का जो दिया हुआ है वो है one plus three e to the power t whole की power three by eighty four, ये गिवन है। तो क्या इनको देख के आप बता सकते हो कि ये कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन का है, ये कौन सा है? कंफर्म आपको पता कर पाओगे कि x कौन सा रैंडम वेरिएबल बनेगा, किसको फॉलो करता है, y के लिए कौन सा फॉलो करता है, क्या दोनों कौन से वेरिएबल हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है, क्या कोई बता पाएगा? अगर बता सकते हो तो बता दो मुझे। फाइंड करनी है probability of x plus y equal zero. इस मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन से देख के बता सकते हैं ये x जो है कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है, बता पाओगे? और इसको देख के आप बता सकते हो कि y कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है। मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ, सभी लोग का आंसर आना चाहिए इस पे, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ बता पा रहे हो। x जो है पॉइजन, पॉइजन, y जो है बाइनोमियल, वेरी गुड, ठीक है।
ओके, तो आप सब लोग समझ गए। तो x जो है वो बता रहा है एक्चुअल में कौन सा है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है, और y फॉलो करता है किसको, बाइनोमियल को। वेरी गुड, ठीक, यहाँ तक चीजें समझ में आ गई। तो ऐसे ही क्वेश्चन को हम देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि भैया जो x है वो किसको फॉलो करता है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को, और पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से लैम्डा होती है, तो लैम्डा की वैल्यू कितनी है इसको आप देख के बता सकते हो। This is a moment generating function of Poisson distribution. तो बताओ लैम्डा की वैल्यू क्या है, तो लैम्डा से ही पता चल गया आपको, मीन पता चल गया यहाँ से। दिस इंप्लाइज हम बोल सकते हैं कि ये जो लैम्डा की वैल्यू कोई और नहीं बेटा टू है, यहाँ से बन गया, देख रहा है। दूसरा y जो है वो फॉलो करता है बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को, तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए पहले इसको उस फॉर्म में सेपरेट करना पड़ेगा। तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में सेपरेट करने के लिए मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन बनाना पड़ेगा थोड़ा सा, लेकिन वो आपको दिख रहा है। ये इसको कैसे लिखते हैं बेटा, इसको अंदर लेके जाओगे तो 84 है तो उसको कितना लिखना पड़ेगा, किसकी पावर करनी पड़ेगी कि वो 84 जो है अंदर कवर हो जाए, बताओ। ये बाई मिस्टेक है, ये 84 नहीं है 64 है, ठीक है 64। तो फोर फोर जा सिक्सटीन इंटू फोर करोगे तो 64 हो जाएगा। तो ये एक्चुअल में फोर का क्यूब है, तो इसको एक साथ अंदर लिखोगे ये क्या बनेगा, one by four plus three by four e to the power t और होल क्यूब, यही लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। तो ये क्या बनता है क्यूब, ये बनता है p e to the power t whole cube हो गया। तो मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन y जो है ये जो है y का है और ये फॉलो करता है बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को। बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में n और क्या लिखते हैं, p लिखते हैं। यहाँ पर दिस इंप्लाइज आपको यहाँ से पता चल गया n का मान बेटा तीन है और p का मान कितना है, p का मान बताओ कौन होता है p दोनों में, p प्लस q होता है कि q प्लस p होता है, बताओ। P का मान इस साइड वाला होता है, है ना, थ्री बाई फोर। एक जन आंसर भी बता दिए कितना, फोर पॉइंट थ्री सेवन के फॉर्म में आ रहा है। ओके ठीक है, देखते हैं। वैसे ई की वैल्यू अपन डालेंगे नहीं ना, ई के फॉर्म में आएगा तो ठीक है। यहाँ से पी की वैल्यू पता चल गई थ्री बाई फोर है, और यहाँ से लैम्डा की वैल्यू पता चल गई। क्या इन दोनों से आने से इसका निकालना है अपने को, किसकी निकालनी है भाई, पहला आते हैं सवाल पे। PROBABILITY बोल रहा है फाइंड करो x plus y equal zero. भैया x और y इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट है तो यहाँ पर हम कहीं ना कहीं ये वाला अप्लाई करते हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ, इसको हम x इक्वल जीरो भी बोलते हैं और y इक्वल जीरो दोनों के लिए बोलते हैं, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है, probability of x equal zero का निकाल लो और इंटू कर दो किसका, Probability of y equal zero, it means इसको एक साथ पहले लिख लो, PROBABILITY और x इक्वल जीरो बोलो, कॉमा y इक्वल जीरो बोलो। तो ये दोनों इंडिपेंडेंट होने की वजह से इंडिविजुअली इनके प्रोडक्ट के बराबर हो जाता है, यानी कि इंडिविजुअली निकालना पड़ेगा, यानी कि probability of x equal zero के लिए दूसरा इंटू करोगे probability of y equal zero. X जो है कौन सा फॉलो कर रहा था, बाइनोमियल, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, y जो है बाइनोमियल का डिस्ट्रीब्यूशन, तो दोनों का अलग अलग PROBABILITY मास फंक्शन आपको गिवन होती है, अप्लाई कर देना है। अब बताओ यहाँ पर इसका PROBABILITY क्या होगा, इसका फॉर्मूला होता है e to the power में minus lambda, lambda to the power x, x के जगह zero, divide by x factorial means zero factorial into ये आपका बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है। बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला याद है किसी को? <coughs> बाइनोमियल में एनसीआर के फॉर्म में चलता था, तो एन आपका तीन था, एन आपके पास गिवन है, देख सकते हो एन की वैल्यू तीन है, पी की वैल्यू इतनी है, तो एन पी का रोल होता है, तो वो थ्री सी जीरो होता है, एन सी एक्स होता है, पी यहाँ पर पी आपका थ्री बाई फोर है, थ्री बाई फोर की पावर जीरो करोगे और क्यूब, और क्यूब की वैल्यू होती है वन बाई फोर है, यहाँ पर इसकी पावर में एन माइनस एक्स यानी कि थ्री माइनस जीरो बनेगा। उसके बाद ओवरऑल यहाँ से सॉल्व करना चालू करेंगे तो क्या बनेगा, देखो ई टू द पावर ये सब जीरो वन वन हो गया, only e to the power minus का लेमडा बच गया, ठीक है। और यहाँ पर अपने पास लेमडा की वैल्यू मालूम है, लेमडा की वैल्यू इस केस के लिए कितनी है, लेमडा का मान हमने निकाला था टू, ठीक है, यहाँ पर देखिए लेमडा का मान निकाले थे टू, <coughs> तो ये बन गया ई टू द पावर में माइनस टू, ये तो वन हो गया खत्म, इनटू में थ्री सी जीरो मीन्स तीन को जीरो टाइम करना मीन्स ये वन ही होता है, ठीक है, एन सी जीरो वन होता है, ठीक है, किसी की पावर जीरो मीन्स वो भी वन होता है। ये बच गया वन बाई फोर की पावर कितना थ्री बन गया, कितना आया सिर्फ और सिर्फ e to the power minus two divide by four की पावर थ्री मीन्स सिक्सटी फोर आएगा। क्या सब लोग का यही आया कि किसी का प्रॉब्लम हुआ बताओ? सभी का क्लियर हुआ ये चीजें? इसका आंसर कितना, अब ई की वैल्यू तो टू पॉइंट समथिंग वो कैलकुलेटर ही देगा, अदरवाइज इस फॉर्म में लिखना है तो यही वैल्यू मिलेगी, ठीक है। अच्छा, अगर क्वेश्चन में probability of x plus y equal to देता तो क्या होता? Probability of x plus y equal मान लो अगर सामने वाले ने दो देता तो दो देता तो दो कैसे लिख सकते हैं, जितने आती सभी को लिखते हैं, ठीक है। इसको कैसे लिख सकते हो, प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स को जीरो रख दो, वाई को दो रख दो, एक ये केस प्लस करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स को वन कर दो और वाई को वन कर दो, ये एक केस बनेगा, प्लस एक्स को आपको टू रखना है, वाई को जीरो रखना है। जितने केस बनेंगे सबको अलग-अलग निकालोगे, इसको भी अलग, इसको भी अलग, इसको अलग, और इस तरह से आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी और इसका सम करना पड़ेगा, फाइनल आंसर आएगा। तो कभी भी इक्वल आएगा, ध्यान से देखना क्वेश्चन में जब भी ऐसे इक्वल वाले होंगे ठीक है, जब भी इस तरह के क्वेश्चन होंगे तो आपको क्या करना है, अलग-अलग इंडिविजुअली इसको सॉल्व करके देखना पड़ेगा। कौन कौन, जीरो और दो का भी सम होता है, वन वन का भी दो सम होता है, टू प्लस जीरो भी टू ही होता है, तो उसको इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर है? बताओ। चलिए उसके बाद आता है आपका एडिटिव प्रॉपर्टी। इसके लिए भी additive property of Poisson distribution. तो additive property of Poisson distribution के लिए भी क्या होता है, कैसे सॉल्व करते हैं, ये, ये एक्चुअल में किसका, x प्लस वाई के लिए बताता है। ठीक है, तो मान लो x और y क्या है, इसके लिए क-, कैसे सॉल्व किया जाता है, इसकी डेफिनेशन क्या होगी। मान लो x, let x and y are two क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। अब इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है, विथ पैरामीटर होगा कुछ इनका, with parameter lambda and mu, ठीक है, रेस्पेक्टिवली। और ये ध्यान देना पॉइजन के लिए, मतलब ये पॉइजन को फॉलो करता है, ठीक है। अगर ऐसा है तो आपसे पूछ रहा है या क्वेश्चन बताना चाहता है कि इनका क्या, अ, जेड भी फॉलो करेगा, ठीक है। दैट इज यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि x जो है फॉलो करता है Poisson distribution with parameter lambda, and यहाँ पर अगर हम बात करें y भी क्या है, फॉलो करता है Poisson distribution with parameter mu, then हमको चेक करना है कि क्या z भी फॉलो करेगा पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ समथिंग। मान लो कुछ भी यहाँ पर लिख देता हूँ लैम्डा म्यू और यहाँ पर जो है गामा लिख देता हूँ, क्या z भी फॉलो करेगा, ये क्वेश्चन मार्क है ये। क्या z भी फॉलो करेगा पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, या फिर इसको थ्योरेटिकल लिख लो, देन ठीक है। अच्छा वही अपने को चेक करना है कि क्या z भी z मीन्स क्या है, इन दोनों का सम, क्या इन दोनों का सम भी फॉलो करेगा किसको, पॉइजन को, तो उसके लिए चेक करना पड़ेगा इसका क्या मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन कैलकुलेट करके, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर ले लेते हैं, इनका सम चाहिए हमको, तो मान लो इनका सम एक नया वेरिएबल नाम दे देता हूँ, मान लो z, z कोई और नहीं x प्लस वाई है, ठीक है। तो अब इसका मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन ही बताएगा, ठीक है, यहाँ से ये चीजें तो करनी है। ये बताओ अगर x फॉलो करता है किसको, Poisson distribution with lambda, this implies हम इसका मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन कैलकुलेट कर सकते हैं। Moment generating function of x का क्या बनेगा भाई, इसका बनेगा, अभी सिखाया, e to the power में lambda into e to the power t minus one, ये होता है फॉर्मूला इसका मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन x का। कब, क्योंकि x जो है फॉलो करता है किसको, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन। अब अगर मैं बोलूं y भी तो फॉलो कर रहा है, y is followed by Poisson distribution with parameter mu, this implies हम बोल सकते हैं moment generating function of y is equal to e to the power mu bracket में e to the power t minus one. Clear है, हमको कैलकुलेट करनी है moment generating function of z का, तो z का निकालना है तो moment generating function of z इसका कैलकुलेट करना हो तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तो मोमेंट जनरेटिंग ऑफ किसका, x प्लस वाई है, z की वैल्यू कितनी है, x प्लस वाई है। तो चूंकि x और y इंडिपेंडेंट हैं, जब इंडिपेंडेंट होता है तो ये फॉर्मूला लिखा था भाई, जब भी सिंस x एंड y कैसे हैं, आर इंडिपेंडेंट, जब भी इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, तो इनका सम का जो मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन होता है वो इंडिविजुअली प्रोडक्ट के बराबर होता है, यानी कि इसका into moment generating function of y into t इसके इक्वल होता है। उसके बाद इसका प्रॉब्लम लगा दो, e to the power में लैम्डा ब्रैकेट में e to the power t minus one, ये हो गया x का moment generating function into y का निकालना है तो y के लिए e to the power mu bracket में e to the power t minus one लिख सकते हैं। सिंस बेस इज इक्वल, जब बेस सेम हो जाते हैं देन पावर इज एडेड, जब भी बेस सेम होता है तो पावर को ऐड किया जाता है, तो ऐड करोगे तो lambda into e to the power t minus one ये वाला plus mu into e to the power t minus one लिख सकते हैं। क्या इसको सॉल्व किया जा सकता है कि नहीं बताओ। यहां से देखोगे e की पावर t कॉमन है, तो e की पावर t कॉमन है तो लैम्डा प्लस म्यू आएगा, तो e टू दी पावर में लैम्डा प्लस म्यू आएगा और e to the power t के साथ जाएगा।
दोनों से कॉमन लिया मैंने ई की पावर टी, तो लैम्डा प्लस म्यू, ठीक है। फिर ये अंदर जाएगा माइनस लैम्डा, ये अंदर जाएगा माइनस म्यू, तो ये अलग से लिख दिया, माइनस कॉमन निकाल के माइनस कॉमन निकाल दो और लैम्डा प्लस म्यू लिख दो, एक ही बात है। तो दोनों साइड से देखो अच्छे से लैम्डा प्लस म्यू कॉमन निकलेगा, ठीक है। एक एक चीज को ध्यान से समझना पड़ता है यहाँ पर। तो e to the power में लैम्डा प्लस म्यू को अगर हम कॉमन कर दें तो ये फिर से वैसे ही e to the power t plus minus one के फॉर्म में दिख जाएगा, ये देखो। और ये अगर इस फॉर्म में दिख रहा है तो ये कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं दिस इम्प्लाइज जेड जो है वो भी फॉलो करेगा Poisson distribution with parameter lambda plus mu के बराबर हो जाएगा। क्लियर है? मतलब जेड भी क्या हो जाएगा, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन बन जाएगा। मतलब दोनों का अगर दो वेरिएबल हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं और वो दोनों पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है तो उनका सम भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करेगा, ठीक है। ऐसे एक जगह पढ़े थे शायद बाइनोमियल में, किसी में नहीं था, बाइनोमियल में नहीं बना था, तो उसमें एक केस बना था कि जब P1 और P2 जो है वन P के इक्वल हो जाए, Q1 Q2 की सेम हो जाए, तभी वो फॉलो करते हैं, अदरवाइज नहीं करेगा। तो वहाँ एक केस था, यहाँ पर कोई केस नहीं है, ऑटोमेटिक आ गया। क्या सबको समझ में आ गया ये चीजें? बोलो भाई। तो बस दोनों का करना है। अब सिमिलरली इसी प्रकार नोट करके, हम नोट करके ये लिख सकते हैं, जब ऐसे अगर हो सकता है बहुत सारे वेरिएबल हो जाए हमारे पास, नोट अगर ऐसे हमारे पास बहुत सारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएँ तो भी वो मोमेंट जनरेटिव फंक्शन को फॉलो करेगा। इसका मतलब if x one x two dash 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 x r या एक्स के, ये सारे के सारे कैसे हैं, are moment are independent variable, independent variable with follow Poisson distribution, ये सभी के सभी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करते हैं विथ पैरामीटर क्या है, with lambda one lambda two dash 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 lambda के पैरामीटर रिस्पेक्टिवली। अगर ऐसा है देन हम क्या बोल सकते हैं यहां से, देन इनका सम यानी कि x1 plus x2 plus x3 plus Z S plus x के, ये सभी के सभी भी फॉलो करेंगे पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को, लेकिन पैरामीटर इनका सम हो जाएगा। Lambda one plus lambda two plus Z S plus lambda k, इन सभी के पैरामीटर्स को ऐड कर दोगे वो उनको फॉलो करेगा। क्या सबको ये चीजें क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई, जल्दी बताओ। तो इनका सम भी अपने आप में एक पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो कर देगा, लेकिन पैरामीटर चाहिए और वो पैरामीटर इन इंडिविजुअली पैरामीटर के सम के इक्वल कर दोगे। क्या सबको समझ में आया, यस या नो करके बताओ आप लोग, बताओ भाई आप लोग। बिल्कुल धीरे धीरे समझाया हूं आप लोग को, समझ में आनी चाहिए। हमने कहा हमने दो वेरिएबल के लिए निकाल लिया, दोनों वेरिएबल कैसे थे, इंडिविजुअली इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट मतलब कोई डिपेंड नहीं है, पहला कुछ और है दूसरा कुछ और है। जब दोनों एक दूसरे पर डिपेंड ना करे उसको हम इंडिपेंडेंट बोलते हैं। तो अगर इंडिपेंडेंट है उसके बाद दोनों का जब सम करेंगे तो ये दोनों पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है, तो उनका सम भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को ही फॉलो करता है। लेकिन जब फॉलो करता है तो उसके लिए कुछ पैरामीटर चाहिए, लाइक एक्स अगर फॉलो कर रहा है किसको, पैरा पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को, तो उसके लिए लैम्डा मान लो पैरामीटर है। तो सिमिलरली वाई भी कोई पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है तो वो मान लो म्यू को पैरामीटर म्यू ने मैंने नाम दे दिया है, उसको फॉलो करता है। तो दोनों का सम हमने कैलकुलेट किया और सम को चेक किया तो वो कहीं ना कहीं किसके इक्वल आया, दोनों के सम, पैरामीटर के सम के इक्वल आया। दिख रहा है सेम तो है, तो बस यहाँ इस चीज का फर्क आ गया, तो ये लैम्डा प्लस म्यू के पैरामीटर के सम के इक्वल आता है। तो इससे कंक्लूजन हम निकाल पाए, अगर हम दस ठोक दे दें, दस के दसों आपस में इंडिपेंडेंट होंगे तो उन, और ये सारे पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है तो इनका सम भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को ही फॉलो करेगा, लेकिन किस पर, तो पैरामीटर जो है उनको इंडिविजुअली अलग-अलग, जो भी इसका पैरामीटर इसका, इन सबके पैरामीटर के सम के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, मतलब दसों को जोड़ोगे तो इनकी अलग-अलग जो पैरामीटर है उनको जोड़ दो और ये निकल जाएगा। ठीक है, अब इसके बेस पे मैं एक एग्जांपल दे देता हूं और आप लोग को उसको ट्राई करना है कि क्या मिलेगा भाई।
चलिए एक क्वेश्चन को ट्राई करते हैं इसके बेस पे। ईच टॉपिक पर मैं आपको एक एग्जांपल जरूर देता हूं, ठीक है। मान लो इफ एक्स फॉलो करता है, इफ एक्स जो है followed by probability Poisson distribution, इतने से ही समझ में आ जाना चाहिए आपको कि ये पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है। सिमिलरली एक दूसरा वेरिएबल दे देता हूं मैं y, एंड y जो है ये भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को ही फॉलो करता है बाई तीन। देन आपको बताना है, फाइंड करना है x और x और y आपस में यहाँ पर बोल देते हैं, ये भी एंड ये भी मेंशन होना चाहिए, and x and y are, x comma y are क्या है, इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट रैंडम वेरिएबल, ठीक है। देन कैलकुलेट करनी है probability of x plus y equal one की। क्या ट्राई कर सकता है कोई? ठीक है, इसको ट्राई करना है। देन फाइंड लिख देता हूँ, find probability of x plus y equal one. ये चलिए सोचो एक बार, दिमाग लगाओ और मुझे आंसर बताओ क्या आएगा। थोड़ा सोचोगे तो काम बन जाएगा, नहीं सोचोगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगी। वैसे इसको हल करने के दो मेथड हैं, एक आपका थोड़ा लॉन्ग मेथड है और एक आपका शॉर्टकट मेथड है। चलिए मैं ही बता देता हूँ, नहीं तो आप लोग टाइम लगाओगे, ठीक है। <clears throat> सबसे पहले यहाँ पर देखिए दो मेथड सिखाऊंगा, दोनों मेथड से आपको इसका सॉल्यूशन दूंगा, ठीक है। फर्स्ट मेथड ये है, पहला देखिए फर्स्ट मेथड ये है शॉर्टकट में। फर्स्ट मेथड ये कहता है कि यहाँ पर x इसको फॉलो करता है भैया, x फॉलो करता है Poisson distribution with parameter two, y follow करता है Poisson distribution with parameter three, therefore z जो है, z मान लो इनका सम है x प्लस वाई है, तो ये z भी फॉलो करेगा पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन विथ पैरामीटर इनके सम के। याद करो बताया था टू प्लस थ्री के इक्वल हो जाएगा। अब भी सिखाया हूँ कि जो x का पैरामीटर है y का पैरामीटर, तो दोनों का सम जो है इनके इनके सम के इक्वल हो जाता है।
और अब z जब मान लिए तो हमको इसकी PROBABILITY फाइंड करनी है। PROBABILITY ऑफ किसके फाइंड करनी है, x plus y equal one की PROBABILITY फाइंड करनी है। सिंस हमने probability of x plus y को z नाम दे दिया तो z इक्वल वन बोल दिया, और z इक्वल वन के लिए z फॉलो कर रहा है किसको, दिस इंप्लाइज यहाँ से z जो है फॉलो करता है probability Poisson distribution with parameter five को। तो जब z जो है PROBABILITY, ये भी पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन को ही फॉलो करता है, लेकिन पैरामीटर बदल गया कि इसका फाइव का, तो हमको z के लिए ही निकालना है। तो z के लिए फॉर्मूला निकाल लो, PROBABILITY ऑफ z के लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, e to the power minus का लैम्डा, बस यहाँ पर लैम्डा की पावर z लिख देना और डिवाइड बाय z फैक्टोरियल, जहां पर आपको z की वैल्यू कुछ और नहीं, सिर्फ और सिर्फ फाइव पुट करनी है। क्यों? क्योंकि, सॉरी z की वैल्यू को वन पुट करनी है। इसके लिए पुट करना है फॉर z इक्वल वन के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है z इक्वल वन, तो आपको z के जगह रिप्लेस करना है वन से और लैम्डा के जगह रिप्लेस करना है फाइव से। तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा, e to the power minus का फाइव इंटू लैम्डा के जगह, लैम्डा के जगह फाइव डालना है और z के जगह वन डालना है, divide by one factorial. Overall ये आ गया five e to the power minus का five. This is answer, probability of z equal one, इसका आंसर आ गया। अब अगर कोई आप सेकंड मेथड से जाना चाहते हो तो सेकंड मेथड इसके लिए थोड़ा सा लेंदी मेथड बन जाएगा, क्योंकि जिनको ये चीजें दिमाग में काउंट नहीं किए तो ये आपका इजी बन गया। अगर आप नहीं सोचे तो सेकंड मेथड ये कहता है, सेकंड मेथड इनको इंडिविजुअली अलग अलग कर लो। सेकंड मेथड ये करता है कि probability of x plus y equal one बोल रहा है, तो ये कैसे हो सकते हैं, ऐसे भी तो हो सकता है probability of x equal zero put कर दो, y के जगह वन पुट कर दो तो भी वन आता है, दोनों का सम। और दूसरा PROBABILITY ऑफ x के जगह अगर आप वन डालते हो तो y के जगह जीरो डाल दो तब भी आंसर वही आता है। और सिंस x और y इंडिपेंडेंट है तो इनको अलग अलग लिख सकते हैं हम। इंडिपेंडेंट है तो x इक्वल जीरो का और इंटू करना पड़ेगा probability of x equal one का, प्लस इसका निकालना पड़ेगा PROBABILITY ऑफ यहाँ पर y होगा, यहाँ पर PROBABILITY x इक्वल वन का डालना पड़ेगा इंटू में probability of y equal zero. ये आपका टाइम लग जाएगा, लेकिन आंसर दोनों से ही आएगा। यहाँ पर x इक्वल जीरो वाला केस लगाना है, मतलब e to the power कितना लैम्डा, लैम्डा इसका पैरामीटर कितना है, x का पैरामीटर टू है, तो e की पावर टू लिखोगे, e की पावर माइनस लैम्डा होता है, e की power minus two into two to the power में जीरो डिवाइड बाई जीरो फैक्टोरियल, इसका हो गया गुणा। इसका पुट करोगे तो y का पैरामीटर कितना है, तीन है, तो तीन के लिए बनाना पड़ेगा, तो e की पावर माइनस थ्री इंटू में थ्री की पावर में वन, क्योंकि x की वैल्यू y की वैल्यू वन है, डिवाइड बाई वन फैक्टोरियल। फिर प्लस यहाँ से वन के लिए निकालोगे तो e to the power में माइनस का टू इंटू में किसका निकालना पड़ेगा, टू की power one divide by one factorial into में e to the power minus का three into three to the power में zero divide by zero factorial.
इनको सॉल्व करोगे, इनको सॉल्व करोगे तो क्या मिलने वाला है, देखो ई टू ये जीरो जीरो तो वन हो गया, ओवरऑल क्या बच रहा है यहाँ से, ई की power minus two into three E की पावर ये, तो ये बेस से में तो पावर जुड़ जाता है तो माइनस फाइव हो जाएगा। तो यहाँ से ओवरऑल कितना मिलेगा, यहाँ से अगर हम सॉल्व करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ कितना मिलेगा बता देता हूं मैं, probability of x plus y equal one चल रहा है, तो ध्यान से देखो e to the power minus five बनेगा इंटू में थ्री, अच्छे से देख लो यहाँ पर थ्री है, थ्री और ये तो वन हो गया, ये वन हो गया, बेस सेम है, पावर जुड़ जाएगी। यहाँ पर देखोगे तो सिर्फ टू बच रहा है, तो यहाँ पर आएगा प्लस टू ई की power minus five into two. Overall ये सॉल्व करोगे तो तीन बार और ये दो तीन दो कितना होता है five e to the power minus five. तो दोनों केस से आंसर आएगा, लेकिन डिपेंड ये करता है कि आप कौन सा मेथड अप्लाई करते हो। ऐसे में टाइम लगेगा और ऐसे में जो चुटकी में बन जाएंगे। बात आई समझ में कि नहीं है? दोनों मेथड आपको सिखा दिया हूँ कि अगर एक्स और वाई आपको पता चल गया पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है तो उनका सम भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को ही फॉलो करता है, लेकिन पैरामीटर बदल जाता है, पैरामीटर इसका दो है इसका तीन है, तो दोनों के सम के इक्वल होता है। और यहाँ से z मान लियो तो यहाँ पर पुट करोगे तो z बराबर वन हो गया, और z बराबर वन होना मतलब z जो है वन हो गया, it means यहाँ पर z की वैल्यू को वन, वन पुट करते हुए और पैरामीटर पांच को बदलते हुए आंसर लगा दोगे। अदरवाइज अगर जो ये नहीं पढ़ा है कॉन्सेप्ट वो ऐसे करेगा, इनको इंडिविजुअली अलग अलग करेगा, तो थोड़ा सा आपका यहाँ से चेंज हो जाता है। समझ में आई बात? यस या नो करके बताओ जल्दी। अब देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन था, यहाँ पर ये किसको फॉलो कर रहा था, ये ये आपका पॉइजन है, ये आपका बाइनोमियल है। अगर ये पता चल जाता है ये भी कौन सा है, पॉइजन हो गया, तो ये भी पॉइजन है, तो इनको इस मेथड से बना सकते थे जो अभी मेथड सिखाया, ठीक है। अगर ये मेथड, अगर ये पॉइजन नहीं, पॉइजन नहीं है कुछ और है, तो इसको फिर अलग अलग ही निकालना पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है, ठीक है। दोनों सेम कैटेगरी के होते हैं तब ये जोड़ा जाता है, अदरवाइज different कैटेगरी का अगर, अगर ये अलग है ये अलग है तो ये मेथड है, ये सब सबसे बेस्ट मेथड जो अभी सिखा है। कब? जब आपका एक्स अलग डिस्ट्रीब्यूशन है, वाई अलग डिस्ट्रीब्यूशन है, उस केस के लिए तो ये अप्लाई किया जाता है, ये जनरल मेथड है। लेकिन जब आपका दोनों सेम कैटेगरी का हो गया तो उसको इस तरह से फॉलो किया जाता है, ये दोनों मेथड से आंसर सेम मिलता है, ठीक है। चलिए ठीक है, अगर आप लोगों को समझ में आ गया इतनी सी चीजें तो हम फिर बाकी चीजें जो है नेक्स्ट क्लास में की जाएगी। एक बज गया, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जो है आपको बताया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मान के चलो कि हम लोग जो है कौन से स्टार्ट करेंगे, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को कवर करेंगे, ठीक है। तो ये आज की क्लास यहीं पर एंड होती है। नेक्स्ट क्लास में हम कौन सा देखेंगे, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को देखेंगे, ठीक है।